तो दोस्त अभी मैं क्या देख रहा हूँ कि मेरे पास कमेंट आते हैं, मेरे पास कंसल्ट के लिए कॉल आते हैं या मेरे फ्रेंड्स के कॉल आते हैं। मैं देख रहा हूँ कि आ, जो एक ब्रांडेड institute हैं, जो एक अच्छे institute हैं, वो इतने हाई पेइंग हो गए हैं, इतनी ज़्यादा पैसे लेते हैं कि आप वो पेड नहीं कर सकते हो। और जब आप देते हो वहाँ पे पचास हज़ार, साठ हज़ार, सत्तर हज़ार, मैं यहाँ पे किसी institute का नाम नहीं लेना चाहूँगा, बट हो सकता है मेरे प्राइस के अकॉर्डिंग आप समझ जाओ कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ। तो वो क्या करते हैं कि आपसे पचास हज़ार कॉस्ट लेंगे, साठ हज़ार, सत्तर हज़ार, अस्सी हज़ार, और बोलेंगे कि हम आपको क्लाउड कंप्यूटिंग, और बोलते हैं हम आपको Devops पढ़ाएंगे, हम आपको ccna पढ़ाएंगे, ccnp पढ़ाएंगे, हम आपको MCSA पढ़ाएंगे, हम आपको Linux में मास्टर बना देंगे। मतलब जब आप एडमिशन लेने जाते हो तो इतनी सारी वो चीज़ें दिखाते हैं कि हम ये ये पढ़ाएंगे। एडमिशन के टाइम पे पहले ही आप फीस दे रहे होते हो तो एग्जैक्टली वहाँ पे बोलते हैं हम 100% placement दिलाएंगे, placement की गारंटी है, आपको पाँच लाख का पैकेज मिलेगा, छः लाख का मिलेगा, आठ लाख का मिलेगा, दस लाख का मिलेगा, जैसे जैसे institute हैं। तो वहाँ पे होता क्या है कि आप जब सोचते हो कि नहीं यार चलो पचास हज़ार जा रहा है ना, ठीक है, कम से कम छः लाख, सात लाख या पाँच लाख या चार लाख का आपको जॉब ऑफर तो मिलेगा, पैकेज तो मिलेगा 100% placement के बाद। और वहाँ पे जब आप जाते हो तो जो उन्होंने प्रॉमिस किया होता है कि हम आपको Linux पढ़ा देंगे, <laughs> क्लाउड पढ़ा देंगे, Devops पढ़ा देंगे, जावा पढ़ा देंगे, पाइथन पढ़ा देंगे, तो मतलब मल्टीपल टेक्नोलॉजी की बात करते हैं जिसमें आप गए होगे। मतलब आप गए हो Linux के लिए तो Linux में बता देंगे हम आपको मास्टर बना देंगे Linux में। आप क्लाउड के लिए तो बोल दोगे अरे मास्टर बना देंगे क्लाउड में, एकदम नौकरी यूँ मिल जाएगी आपको चुटकी में। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें वो फेक प्रॉमिस करते हैं। और लिटरली होता क्या है वहाँ पे कि जब आप सारा का सारा पेमेंट कर देते हो अपना पचास हज़ार, साठ हज़ार, सत्तर हज़ार, होता क्या कि वहाँ पे आपको विंडोज सिखा रहे होते हैं कि मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम कैसे इंस्टॉल होता है, हार्ड डिस्क कैसे चेंज करते हैं, एंड बैकग्राउंड थीम कैसे वहाँ पे चेंज करते हैं, माउस का पॉइंटर कैसे चेंज करते हैं। और ccna में आपको बता रहे होते हैं कि हाँ ये एल टू डिवाइस है, ये एल थ्री डिवाइसेस है। मतलब एक बेसिक चीज़ ccna की। I P addressing आपको वो पढ़ा रहे होते हैं कि भाई पांच तरीके की I P address होती हैं, तीन तरीके की प्राइवेट I P address होती हैं। MCSA में आपको वो पढ़ा रहे होते हैं कि हम विंडोज़ सर्वर कैसे इंस्टॉल करते हैं, उसमें यूज़र कैसे क्रिएट करते हैं और यूज़र्स को राइट कैसे देते हैं। भाई ये एकदम बेसिक चीज़ है। अगर आप IT की प्रोफाइल में जा रहे हो और आपको अगर ये भी नहीं पता है कि ऑपरेटिंग सिस्टम कैसे इंस्टॉल करते हैं, विंडोज़ सर्वर कैसे इंस्टॉल करते हैं, फोल्डर कैसे बनाते हैं, फोल्डर पे राइट्स कैसे देते हैं, यूज़र कैसे क्रिएट करना है, अगर आपको ये भी नहीं पता है ना, तो मैं बोल रहा हूँ कि आप IT में जाना ही मत। लिटरली मैं बोल रहा हूँ, आपको डीमोटिवेट नहीं कर रहा हूँ, लेकिन आपको मैं ये बता रहा हूँ कि अगर आपको ये भी नहीं पता है और आप IT profile में स्विच करने वाले हो या करना चाहते हो तो आप IT profile में जाना ही मत। क्योंकि अगर आज आप सीख लोगे, दो महीने, चार महीने, छः महीने सीख के अगर आप कहीं जॉब मिल भी गई, जब तक आपका बेसिक मजबूत नहीं ना, तो ये तो मतलब एक कक्षा दो चार पाँच आठ वाले बंदों का काम है। मतलब अभी आप देख लो, आज की जनरेशन उठा के देख लो, कक्षा सिक्स सेवन एट के बाद वो कंप्यूटर, लैपटॉप, मोबाइल फ़ोन सारे के सारे चलाने लगे हैं और उन्हें ये चीज़ें आती हैं। आप तो ग्रेजुएट कैंडिडेट हो, फिर भी आप विंडोज़ वहाँ पे सीख रहे हो। तो मैं बोलूँगा कि जब आप फ्यूचर में कभी पाँच साल बाद, सात साल बाद, दस साल बाद और एडवांस टेक्नोलॉजी पढ़ोगे और चीज़ें आप सीखोगे ना, तो आपको बहुत डिफ़िकल्ट होगा, आप बहुत मुश्किल से सीख पाओगे और आपकी ग्रोथ रुक जाएगी। क्योंकि आईटी एक ऐसा फील्ड है, जितना आप पढ़ोगे आपको उतना ही पैसा मिलेगा, आपकी ग्रोथ रुक जाएगी। तो मैं आपको बोलूँगा कि अगर विंडोज़ सीख रहे हो, नॉर्मल की विंडोज़ ऑपरेट कैसे करते हैं, आप Linux ऑपरेट करना सीखो, वो कहीं तक ठीक है, लेकिन मैं ये भी नहीं बोलूँगा कि नहीं वो बेस्ट है। आप Linux ऑपरेट करना सीखो, आप Linux चलाना सीखो, कैसे चलाते हैं, कैसे क्या करते हैं, हाँ दैट इज़ बेस्ट प्रैक्टिस. लेकिन आप ये सोचो कि विंडोज़ पे फोल्डर कैसे बनाते हैं और यूजर्स कैसे क्रिएट करते हैं, आप सत्तर हज़ार देने के बाद वो पढ़ रहे हो तो दूसरे दिन ही वो इंस्टीट्यूट छोड़ देना भाई, क्योंकि आपको सिर्फ कोर चाहिए, कोर पढ़ना है। और अगर आप फ्री में पढ़ना ना, तो ये सारी चीज़ें आपको यूट्यूब पे फ्री पे मिल जाएंगी, आपको इंस्टाग्राम पे फ्री पे मिल जाएंगी। यूट्यूब में मैं बता रहा हूँ जो दो दो महीने तीन तीन महीने लगाते हैं आपको विंडोज़ सिखाने में, आप सिर्फ और सिर्फ दो घंटे में पूरा विंडोज़ पीसी सीख जाओगे। विंडोज़ में है क्या यार, कुछ भी नहीं है दोस्त, सिर्फ एक से दो घंटे में यूट्यूब से आप फ्री में सीख जाओगे। Linux बेसिक फ्री में सीख जाओगे, जावा बेसिक फ्री में सीख जाओगे, क्लाउड कंप्यूटिंग बेसिक फ्री में सीख जाओगे। आपको साठ हज़ार, सत्तर हज़ार, अस्सी हज़ार रुपये देने की ज़रूरत ही नहीं है किसी भी इंस्टीट्यूट को। इतना ज़्यादा फ्री कोर्स अवेलेबल है आपके यूट्यूब पे। इतने पैसे क्यों देना फिर किसी भी इंस्टीट्यूट को। और अगर हाँ, फिर एक बात जाहिर है कि अगर आपको सिर्फ और सिर्फ टेक्नोलॉजी वहाँ पे पढ़ाना है, आप Linux पे गए हो, आपको उबंटू पढ़ा रहे हैं, बिंदास पढ़ा रहे हैं, बिंदास पढ़ो। क्लाउड पढ़ रहे हो, क्लाउड पढ़ा रहे हैं, क्लाउड बिंदास पढ़ो। लेकिन ये नहीं होना चाहिए कि आप गए हो वहाँ पे क्लाउड के लिए, आप गए हो Linux के लिए, आपको विंडोज़ पढ़ा रहे हैं, आपको फाइल क्रिएट करना सिखा रहे हैं, तो भाई आपका पैसा टोटली वेस्ट जा रहा है। और विंडोज़ सीखने वाले बंदे को मैं बोलूँगा कि इतनी ईजिली जॉब मिलती नहीं है, और कंपनी को ऐसे बंदे चाहिए भी नहीं होते हैं कि आपको विंडोज़ भी ढंग से ना आ रहा हो, किसी भी टेक्नोलॉजी पे आप चले जाओ। तो दोस्तों मैं आपको बोलूँगा कि आप खुद से लर्निंग बनाओ। स्किल्स अगर आपके अंदर है, आपने चाहे ट्वेल्थ किया हो, चाहे ग्रेजुएशन किया हो, चाहे पोस्ट ग्रेजुएशन किया हो, चाहे पीएचडी करी हो, आपके पास स्किल्स हैं, जॉब मार्केट में बहुत हैं, आज भी बहुत हैं, कल भी बहुत थी। और आपने अगर पीएचडी कर लिया, आपके अंदर स्किल नहीं है, तो आपको कहीं तीन लाख चार लाख की भी जॉब नहीं मिलेगी। मैं डीमोटिवेट नहीं कर रहा हूँ, बट मैं रियलिटी बता रहा हूँ आईटी की। एंड मैं ये नहीं बोल रहा हूँ सारे के सारे इंस्टीट्यूट ऐसे हैं, कुछ इंस्टीट्यूट हैं जो बेस्ट हैं, वो सच में आपको उस लेवल का स्किल्स देते हैं और सच में वो placement भी कराते हैं। तो कुछ इंस्टीट्यूट ऐसे हैं, लेकिन वो आपको सर्च करना पड़ेगा अपने लोकेशन वाइज। अभी तो मैं बता दूं कि नहीं दिल्ली में यहाँ पे ये है या मुंबई में यहाँ पे ये है, बट वो डिपेंड्स करता है कि आप हो सकता है मुंबई से हो, दिल्ली से हो, कर्नाटका से हो, पंजाब से हो, तो अपने स्टेट के अकॉर्डिंग वो वेरी करता है। तो आप वो सर्च कर सकते हो। और बहुत सारे ऐसे इंस्टीट्यूट हैं जो आपको सिखाते हैं, लेकिन वो क्यों 100% placement दिलाते हैं क्योंकि वो आपकी स्किल्स पे फोकस कराते हैं, स्किल्स अप करते हैं, वो सारी चीज़ें, इस वजह से वहाँ से आपको जॉब मिलती है। लेकिन यहाँ पे बेसिक चीज़ें पढ़ा के अगर अदर institute में आपको जॉब मिल जाएगी, बहुत डिफिकल्ट है भाई IT में आना। तो बस आज की video में इतना ही। video अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। मेरा नाम है शुभम, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट video में। Till then have a great moment and don't forget to like and subscribe. Thank you so much for coming here.